वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें, ये वीडियो आपके BA second year fourth semester psychology यानी मनोविज्ञान एग्जाम के लिए है। तो यदि आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं मनोविज्ञान का, तो ये वीडियो एग्ज़ाम देने से पहले एक बार ज़रूर से ज़रूर देख के जाएं। ठीक है, ये video BA second year fourth semester, ध्यान दीजिएगा। और जो लोग BA first year second semester का एग्ज़ाम देंगे उनके लिए भी वीडियो बन गया है, तो जाकर प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाकर वीडियो को देखें। तो चलिए पहला क्वेश्चन क्या देगा है इसमें, सर्वप्रथम किसने उत्साह एवं विषाद मनोविक्षिप्तता को दो अलग मनोविकारों के साथ पर ही एक मानसिक विकार के दो रूप बताए हैं? फालरेट एवं वेलाजर ने। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अत्यधिक खिन्नता, उदासीनता, निराशा, निष्क्रियता तथा अप्रसन्नता किस स्थिति की सूचक है? विषाद स्थिति की सूचक है। ऑप्शन नंबर क्या है? ब इसका सही आंसर है। आगे क्वेश्चन क्या दिया है, अत्यंत तीव्र उग्र उत्साह अवस्था को किस नाम से संबोधित किया जाता है? किस नाम से संबोधित किया जाता है? ऑप्शन नंबर क्या है? ब इसका राइट आंसर है। डिलीरी डिलीरिया समेनिया के नाम से संबोधित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानसिक रोगों को दूर करने के लिए मनोवैज्ञानिक तथ्यों एवं सिद्धांतों का योजनाबद्ध उपयोग है, तो कौन है? मनोभौतिकी। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर है। इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। निर्देशित मन निर्देशित मन चिकित्सा के विकास का श्रेय किसे दिया गया है? थारने को दिया गया है। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। अनिर्देशित अथवा रोगी केंद्रित, अनिर्देशित अथवा रोगी केंद्रित चिकित्सा के विकास का श्रेय किसे दिया जाता है? कार्ल रोजर्स को दिया जाता है। ऑप्शन नंबर क्या है? ब इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यह है, किस मनोचिकित्सा में चिकित्सक की अपेक्षा रोगी की अधिक महत्वपूर्ण भूमिका होती है? अनिदर्शिक मनोचिकित्सा में। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। मानसिक रोगों के उपचार के लिए विकसित मनोविश्लेषण पद्धति का प्रवर्तक कौन है? तो फ्रायड है। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। किस मानचिक किस मानचिकित्सक के अनुसार आवश्यक समायोजनपूर्ण प्रतिक्रियाओं को न सीख पाने अथवा दोषपूर्ण अधिगम डिफेक्टिव लर्निंग के कारण असामान्य व्यवहार की उत्पत्ति होती है, अतः दोषपूर्ण अधिगम को दूर करके मनोविकारों को छुटकारा पाया जा सकता है। तो किससे, यानी किस उपचार से? तो व्यवहार उपचार पद्धति के माध्यम से, यानी कि बिहेवियर थेरेपी। ऑप्शन नंबर क्या है इसका? वह इसका सही आंसर है।
आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। मुक्त साहचर्य यानी फ्री एसोसिएशन, स्वप्न विश्लेषण, ड्रीम एनालिसिस तथा स्थानांतरण यानी ट्रांसफॉर्मेंस इत्यादि किस मनोचिकित्सा के विशेषत विशेषतः संबंधित है? किससे संबंधित है? मनोविश्लेषण पद्धति से संबंधित है। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। और क्या दिया गया हमारा? विद्युत आघात चिकित्सक यानी इलेक्ट्रोशॉक थेरेपी का प्रतिपादक कौन है? सैलरे सरले टूटी एवं बिन्नी है। कौन है? सरले टूटी एवं बिन्नी। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर यानी सही आंसर है। इस तरीके के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। किस चिकित्सक यानी किस चिकित्सा में प्रशांतक एवं चिंतन चिंतात्मक औषधियाँ इत्यादि का उपयोग किया जाता है? रसायन चिकित्सा पद्धति में। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है? किस मनोचिकित्सा में एक से अधिक एक ही प्रकार मानसिक रोगियों का एक साथ ही उपचार किया जाता है? समूह चिकित्सा में। ऑप्शन नंबर क्या है? अ इसका सही आंसर है। निम्नांकित में से विशेषतः बालकों के लिए प्रयुक्त उपचार पद्धति कौन सी है? निम्नांकित में से विशेषतः बालकों के लिए उपयुक्त उपचार पद्धति कौन सी है? खेल चिकित्सा। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। आगे क्वेश्चन क्या दिया गया है? जब संवेगात्मक तनाव की अभिव्यक्ति मानसिक लक्षणों में न होकर एक विशेष कायिक शारीरिक विकार के रूप में होती है तो ऐसे विकार को हम क्या कहते हैं? मनोकायिक विकार कहते हैं। ऑप्शन नंबर क्या है इसका? बी इसका सही आंसर, यानी कि साइकोमेट्रिक डिसऑर्डर। आगे क्वेश्चन क्या दिया गया है? मनोविकृत व्यक्तित्व साइको यानी कि हाँ मनोविकृत व्यक्तित्व को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो अन्य समाज विरोधी व्यक्तित्व के नाम से जाना जाता है मनोविकृति व्यक्तित्व को। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। मनोकायिक विकारों का संबंध मुख्यतः किससे है? मनोकायिक विकारों का संबंध मुख्यतः किससे है? तो स्वतंत्र स्नायु तंत्र द्वारा नियंत्रित अंगों से है। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आचरण कहते है आचरणगत या व्यवहारपरक विकारों से पीड़ित व्यक्ति को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? मनोविकृति कहते हैं। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर दिया गया है पेशेवर अपराध कैसा विकार है? पेशेवर अपराध किस प्रकार का विकार है? मनोविकृति। ऑप्शन नंबर क्या है? द इसका सही आंसर है। बाल अपराध कैसा व्यवहार है? समाज विरोधी अपराध है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मनोकायिक विकार मूलतः कै, यानी कैसे कारकों द्वारा उत्पन्न होते हैं? मनोवैज्ञानिक द्वारा कारकों द्वारा उत्पन्न होते हैं। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है।
त्वचा, श्वासन, दमा, हृदय एवं नाड़ी संबंधी विकार निम्नलिखित किस वर्ग से सम्मिलित यानी किस वर्ग में सम्मिलित है? तो मनोकायिक में सम्मिलित है। ऑप्शन नंबर क्या है? और इसका सही आंसर है। देशद्रोह कैसा व्यवहार है? देशद्रोह कैसा व्यवहार है? आचरण विकार व्यवहार है। ऑप्शन नंबर क्या है? ब इसका सही आंसर है। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन दिया है, अंधकारमय युग के अनुसार, अंधकारमय युग के अनुसार मनोविकृति व्यक्ति में किसका निवास होता है? बुरी आत्मा का। निम्नलिखित में से कौन एक न्यूरोलॉजिस्ट थे? निम्नलिखित में से कौन एक न्यूरोलॉजिस्ट थे? तो सारकोट थे। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। डिस्कवरी ऑफ विचक्राफ्ट पुस्तक के लेखक हैं, तो डिस्कवरी ऑफ विचक्राफ्ट पुस्तक के लेखक कौन है? रेनिनाल्ड है, स्कॉट हैं। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। हिप्पोक्रेटिस के मनोविकृत व्यक्तियों को किन भागों में विभाजित किया जाता है? तो उपयुक्त में से सभी में। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। हमारा दिया गया है नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोविकृति का कारण द्रवों को किसने बताया है? तो अरस्तु ने बताया है। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। आगे क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, सामान्य व्यक्ति की विशेषताएं बतलाई हैं, तो किसने बताई हैं? मेल्सलो एवं मिटिलमैन ने बतलाई है। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। मनोविकृति के व्यक्ति मुख्यतः शिकार हो जाते हैं, तो किससे होते हैं? विभ्रम व व्यामोह के शिकार हो जाते हैं। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। असामान्य मनोविज्ञान में अध्ययन किया जाता है, तो किसका अध्ययन किया जाता है? मनोरोग विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। सामान्यतः किस बुद्धि लब्धि के व्यक्ति सामान्य होते हैं? सामान्यतः साठ से सत्तर जिनकी बुद्धि लब्धि होती है वो क्या होते हैं? व्यक्ति सामान्य अवस्था में होते हैं। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। पेज ने किस दृष्टिकोण के आधार पर असामान्य, सामान्य व उच्च समूह को अंत संबंधित किया है? सांख्यिकीय व व्याधिकीय दृष्टिकोण के माध्यम से। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, ब्राउन के अनुसार सामान्य और असामान्य व्यक्तित्व में अंतर होता है, तो मात्रा का अंतर होता है। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। व्यक्तित्व के विभिन्न पक्ष एक दूसरे के साथ मिलकर या संगठित रूप से कार्य करते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं? समन्वित व्यक्तित्व कहते हैं। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है।
नैतिक दृष्टिकोण के अनुसार एक सामान्य व्यक्ति का व्यवहार किस पर आधारित होता है? तो किस पर आधारित होता है? नैतिक नियमों पर आधारित होता है। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। आगे की तरफ बढ़ते हैं हम। सामान्य व असामान्य में किस प्रकार का अंतर होता है? तो मात्रात्मक का अंतर होता है। ऑप्शन नंबर क्या है? अ इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन मनोजात उद्भव विकृति का लक्षण नहीं है? तो मनोदैहिक विकृति या हमारे मनोजात उद्भव विकृति का लक्षण नहीं है। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। ग्यारहवीं शताब्दी को किस युग से संबोधित किया जाता है? तो किस युग से संबोधित किया जाता है? प्रगति का युग संबोधित किया जाता है। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। अठारहवीं शताब्दी को किस युग से संबोधित किया जाता है? अठारहवीं शताब्दी को तर्क युग से संबोधित किया जाता है। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। क्या दुष्चिंता का युग कहा जाता है? तो दुष्चिंता का युग अठारहवीं शताब्दी को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। सॉरी, बीसवीं शताब्दी को कहा जाता है दुष्चिंता युग। ठीक है, आगे क्वेश्चन क्या है? असामान्य व्यक्ति में पाया जाता है। तो क्या पाया जाता है? असामान्य व्यक्ति में, असामान्य व्यक्ति में पाया जाता है बीसवीं शताब्दी। ऑप्शन ब इसका, द इसका सही आंसर है। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कारक जैविक कारकों से संबंधित नहीं है? तिरस्कार, यह जैविक कारकों से संबंधित नहीं है। मेंडेल ने अपना आनुवांशिकता संबंधी प्रयोग किस पौधे पर किया था? मटर पर। यानी कि मेंडलीफ ने आनुवांशिकता का प्रयोग एक मटर के दाने पर किया था। आगे क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है? एक अभिन्न यमज में मनोविदलता के विकसित होने पर प्रतिशत होता है। तो कितना होता है? छियासी दशमलव टू प्रतिशत होता है। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। केस्मर ने व्यक्तित्व का कौन सा प्रकार नहीं बताया है? बहिर्मुखी। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। एथलेटिक प्रकार के व्यक्तियों की विशेषता होती है। एथलेटिक प्रकार के व्यक्तियों की विशेषता क्या होती है? भोजन प्रिय है। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या देगा है? पिकनिक प्रकार के व्यक्तियों में किस मानसिक रोग के, यानी पिकनिक प्रकार के व्यक्तियों में किस मानसिक रोग के पाए जाने की संभावना होती है? उत्साह, विषाद, मनो विक्षिप्तता। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा प्रकार शेल्डन ने नहीं बताया है? एथनेटिक, क्या दिया है? एस्थेनिक, या शेल्डन ने नहीं बताया। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। गोलाकार व्यक्तियों में कौन सा स्वभाव पाया जाता है? तो गोलाकार व्यक्तियों में आंतरांग प्रधान स्वभाव पाया जाता है। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है।
आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अग्नाशय ग्रंथि से कौन सा हार्मोन्स निकलता है? इंसुलिन। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। असमानता के मनोवैज्ञानिक कारकों के अंतर्गत कौन से कारक आते हैं? तो कौन का कारक आते हैं? भग्न परिवार। ऑप्शन नंबर क्या है? द इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है कि युद्ध के कारण कौन सी स्थितियां उत्पन्न होती हैं? तो युद्ध के कारक कुछ कुसमायोजन स्थितियां प्रयुक्त होती हैं। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। मनोविश्लेषण के अंतर्गत क्या सम्मिलित नहीं है? मानसिक विकृति या मनोविश्लेषण के अंतर्गत सम्मिलित नहीं है। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। पढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर दिया गया है व्यवहार की व्याख्या के लिए निम्नलिखित रूप का उपयोग किसने किया था? B equal to F L equal to B equal to F L into D. किसने किया था? ब्राउन ने किया था। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। मन के गत्यात्मक पक्ष के अंतर्गत क्या सम्मिलित नहीं है? अचेतन। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? व्यक्तित्व के स्थल रूप रेखी पक्ष से कौन संबंधित नहीं है? अहम। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। चेतन का संबंध है तो वर्तमान से है, यानी प्रेजेंट टाइम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, चेतन से मतलब चेतना। जीवन अंतर्द्वंद्वों की श्रृंखला से मिलकर बना है, यह कथन किसका है? यह कथन फ्रायड का है। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है? निम्नलिखित में से कौन प्रतिबल यानी स्ट्रेस का स्रोत नहीं है? उपलब्धि। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन कुंठा का स्रोत नहीं है? प्रत्ययनों की अधिकता या कुंठा का स्रोत नहीं है। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुसमायोजित एवं असंगत व्यवहारों को गलत तर्कों के आधार पर उचित सिद्ध करने को हम क्या कहते हैं? युक्तिकरण कहते हैं। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, अपने अवांछित विचारों भावनाओं में दोषों को दूसरों पर आरोपित करने को हम क्या कहते हैं? प्रक्षेपण कहते हैं। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। आगे क्वेश्चन दिया गया है, किसी व्यक्ति या वस्तु से संबंधित संवेग या प्रतीकात्मक अर्थ को मूल वस्तु से हटाकर दूसरों पर स्थानांतरित करने को हम क्या कहते हैं? विस्थापन कहते हैं। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर दिया गया है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मन स्ताप का लक्षण नहीं है? व्यामोह। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है।
निम्नलिखित में कौन सा मन स्थाप का प्रकार नहीं है? पैरानोइया। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। बिना बाह्य उद्दीपक के वस्तु, बिना बाह्य उद्दीपक के वस्तु के प्रत्यक्षीकरण को कहते हैं तो क्या कहते हैं? विभ्रम कहते हैं। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित दिया, दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा मनोविकृति का लक्षण नहीं है? चिंता। ऑप्शन नंबर क्या है? द इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा मनोविकृति का प्रकार नहीं है? मनोग्रस्तता बाध्यता, यह मनोविकृति का प्रकार नहीं है। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है? चिंता मनस्ताप की प्रमुख विशेषता है दिशाहीन चिंता। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। चिंता मनस्ताप में कौन सा लक्षण नहीं होता है? एकाग्रता। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। चिंता मनस्ताप का लक्षण है तो कौन है? अत्यधिक मानसिक उत्तेजन। यह क्या है? चिंता मनस्ताप का लक्षण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मनोग्रस्तता बाध्यता को माइक कहते हैं माइक माइकमथेनिया के अंतर्गत किसने रखा है? जेने ने रखा है। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। आगे क्वेश्चन क्या दिया गया है हमारा? हिस्टीरिया शब्द किस भाषा से लिया गया है? ग्रीक के शब्द यानी ग्रीक भाषा से लिया गया है। ऑप्शन नंबर स अ इसका राइट आंसर है। कौन सा लक्षण हिस्टीरिया से संबंधित नहीं है? कार्य की पुनरावृत्ति यह हिस्टीरिया लक्षण से संबंधित नहीं है। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। फ्यूग इलू, फ्यूग इल का अर्थ है पलायन करना। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है? हाँ दिया गया है स्वप्न विचरण का अर्थ क्या है? सोते समय भ्रमण करना। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर दिया गया है व्यक्ति विच्छेद किसका शाब्दिक अर्थ है? मनोविदलता का। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। मनोविदलता को मनोविदलता को असामान्य व्यवहार का समूह किसने कहा है? कोलमैन ने कहा है। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। मनोविदलता का कौन सा प्रकार नहीं है? हिस्टीरिया। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। इनमें कौन सा मनोविदलता का लक्षण नहीं है? निद्रा भ्रमण। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। उत्साह विषाद मनोविकृति शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो कैपलिन ने किया था। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन उत्साह विषाद मनोविकृति का लक्षण नहीं है? तो कौन नहीं है? संगठित व्यक्तित्व। यह हमारे मनोविकृति का लक्षण, उत्साह मनोविषाद मनोविकृति का लक्षण नहीं है। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा उत्साह की अवस्था नहीं है? तो चिंता, ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा, पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो इसी के साथ चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन विषाद की अवस्था नहीं है? बाध्यता, ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, संभ्रांति, संभ्रांति के स्वरूप का निर्धारण सबसे पहले किसने किया था? हिनराध, हिनराथ ने किया था। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। संभ्रांति शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? कलबाम ने किया था। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। और क्या दिया गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन नीचे दिया गया है हमारा, निम्नलिखित में से कौन संभ्रांति का लक्षण नहीं है? उत्साह, ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर, यह संभ्रांति का लक्षण नहीं है। निम्नलिखित में से कौन संभ्रांति का प्रकार नहीं है? मनोविदिलता, ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। आगे क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा, निम्नलिखित में कौन रोकथाम के मनोवैज्ञानिक उपायों के अंतर्गत नहीं आता है? कौन नहीं आता है? पर्याप्त प्रसू-, प्रसूति सेवाएं, ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में कौन मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति का लक्षण नहीं है? अत्यधिक चिंता करना, यह मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति का लक्षण नहीं है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में कौन मद्यपान का प्रभाव नहीं है? तो समायोजन की पूर्ण क्षमता, ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। अफीम कितने नाइट्रोजन तत्वों का मिश्रण होता है? अफीम में कितने नाइट्रोजन तत्वों का मिश्रण होता है? तो 18 नाइट्रोजन तत्वों का मिश्रण होता है। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। आगे क्वेश्चन दिया है, अफीम में पाए जाने वाले नाइट्रोजन तत्वों को क्या कहते हैं? अफीम में पाए जाने वाले नाइट्रोजन तत्वों को हम बारबिचुरेटस कहते हैं। ऑप्शन नंबर द इसका सही है। सॉरी, अफीम में पाए जाने वाले नाइट्रोजन को हम क्या कहते हैं? एल्कालाइडस कहते हैं। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। एल एस डी का आविष्कार किस वर्ष में हुआ था? एल एस डी यानी एल एस डी का आविष्कार किस वर्ष में हुआ था? सन 1938 में हुआ था। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन दिया है, मनोविश्लेषण चिकित्सा का आविष्कार यानी प्रतिपादन किसने किया था? फ्रायड ने किया था। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। मनोचिकित्सा में किसकी आवश्यकता नहीं होती है? नर्स की आवश्यकता नहीं होती है। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में कौन सा मनोचिकित्सा का चरण नहीं है? स्वप्न विश्लेषण। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में कौन मनोचिकित्सा की प्रविधि नहीं है? तो कौन नहीं है? झाड़ फूक, यह मनोचिकित्सा की प्रविधि नहीं है। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, सम्मोहन विधि का मनोचिकित्सा के क्षेत्र में सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? आ, किसने किया था? मेस्मर ने किया था। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। मनोविश्लेषण में कौन सा पद सम्मिलित नहीं है? भूमिका निर्वाह। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। असामान्य मनोविज्ञान अध्ययन है तो व्यवहार यानी बिहेवियर का। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। असामान्य व्यवहार क्या है? कुसमायोजी व्यवहार है, एक प्रकार का कुसमायोजी। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। पापारिस पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? मिस्र में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर क्या है? स इसका राइट आंसर है। हिपोक्रेटस ने मानसिक बीमारियों को कितना यानी किसमें विभक्त किया है? दो प्रकार में विभक्त किया है। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। सामूहिक पागलपन को नाम दिया गया है, क्या दिया गया है? नित्यो क्या दिया है? हाँ, सामूहिक पागलपन को क्या नाम दिया है? नित्योन्माद नाम दिया गया है। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। बुकोन्माद से पीड़ित व्यक्ति स्वयं को प्रत्यक्षित करते हैं, भेड़िया, वुल्फ। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। द विवेक हेल्बर मनुआल बनाया था, मैनुअल कब बनाया गया था? किसने बनाया था, यानी किसके लिए बनाया गया था? तो मानसिक रोगों को दंडित करने के लिए बनाया गया था। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। मठ बिहार जिसमें रोगियों के व्यवहारों को देखने के लिए दर्शकों ने दर्शकों से दर्शकों से एक पेनी यानी असूला जाता है, वह था क्या था? सेंट मैरी बेथलेहम। क्या दिया ऑप्शन नंबर क्या है? अ इसका राइट आंसर है, Saint Mary of Bethlehem. Option number अ इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है? नित्योन्माद एक बीमारी है, नित्योन्माद एक बीमारी है, किसने कहा था? पैरासेल्सस ने कहा था। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। असामान्य व्यवहार को अवधारणा के बारे में फोर डी अभिग्रह किसने प्रस्तुत किया था? कोमर ने किया था। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। बीसवीं शताब्दी चिंता की अवधि है, यह किसने कहा था? कोलमैन ने कहा था। बीसवीं शताब्दी चिंता की अवधि है। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। आईसीडी टेन का प्रकाशन कब हुआ था? सन उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। D S C D S M D S M चतुर्थ का प्रकाशन कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है।
डी एस एम चतुर्थ में कितने आयाम होते हैं? डी एस एम चतुर्थ में पांच आयाम होते हैं। ऑप्शन नंबर ब इसका यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। मनोविदलता शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? बुलियर ने किया था। किसने किया था? बल्यूलर ने किया था, बल्यूलर। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डी एस एम फाइव किसने प्रकाशित किया था? अमेरिकी मनोचिकित्सा संघ ने। ऑप्शन नंबर क्या है दिया है? स इसका राइट आंसर है। D H D S M five का प्रकाशन कब हुआ? दो हज़ार तेरह में। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है? डी एस एम फाइव में कितनी नैदानिक श्रेणियां हैं? बीस नैदानिक श्रेणियां हैं। आगे क्वेश्चन क्या दिया गया है? निम्नांकित में से कौन चिंता का प्रमुख लक्षण है? तो कौन है? आशंका। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। सार्वजनिक स्थान दुर्भीति को क्या कहते हैं हम? एग्रोफोबिया कहते हैं। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है? चिंता विकृति अंतः मानसिक घटनाओं का परिणाम है, यह किसने कहा था? मनोविश्लेषणवादी ने कहा था। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। निम्नांकित में से चिंता विकृति में किसका योगदान अधिक है? तो संज्ञानात्मक कारक का योगदान अधिक है। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। क्रमबद्ध असंवेदीकरण का प्रयोग होता है। क्रमबद्ध असंवेदीकरण का प्रयोग कब होता है? तो भय न्यूनीकरण में होता है। ऑप्शन नंबर क्या है? अ इसका राइट आंसर है। स्फूर्ति प्रदर्शन कैसी चिकित्सा है? स्फूर्ति प्रदर्शन कैसी चिकित्सा है? एक जैविक यानी बायोलॉजिकल चिकित्सा है। ऑप्शन नंबर क्या है? द इसका राइट आंसर है। मॉडलिंग के साथ किसका नाम अधिक जुड़ा है? मॉडलिंग के साथ बंडूरा का नाम अधिक जुड़ा है। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। चिंता के उपचार में विशिष्ट आत्मनियंत्रण तकनीक को हम क्या कहते हैं? विचार ठहराव, कॉग्निटिव स्टॉपिंग कहते हैं। विचार ठहराव, ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। यदि चिंता दीर्घकालिक, अति तीव्र और कारण अस्पष्ट है तो उसे हम क्या कहेंगे? उसे सामान्यीकृत चिंता विकृति जी ए डी कहेंगे। ऑप्शन नंबर क्या है? स इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है? मनोग्रस्ति बाध्यता, मनोग्रस्ति बाध्यता विकृति के उपचार में कौन सी विधि अधिक उपयोगी हो है? तो औषधीय चिकित्सा। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। तो I hope ये आपके Psychology यानी मनोविज्ञान के फोर्थ सेमेस्टर एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को देखिए, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो धन्यवाद। चलिए आपसे नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।